नमस्कार। अपना पूरा पैसा फूंक दिए लालू अपने परिवार को बचाने के लिए, खुद को बचाने के लिए, लेकिन सीबीआई को जांच करने से रोक नहीं पाए। दलाली की गर्मी ज्यादा दिन तक नहीं टिकती। धोखे का सत्ता और साम्राज्य देखते ही देखते खत्म हो जाता है। आज का वीडियो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। जानिए कि लालू परिवार के भ्रष्टाचार का खेल सीबीआई कैसे कस रहा है शिकंजा। तेजस्वी यादव के मनोकामना को पूरा करेगी जल्द सीबीआई। रेलवे में नौकरी के बदले जमीन केस में सीबीआई ने लालू यादव से दिल्ली में सीबीआई की पूछताछ जो है वो खत्म हो गई है। ये बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों। सीबीआई के टीम उनकी बेटी मीसा भारती के घर लालू से तीन घंटे सवाल जवाब किए हैं। टीम वहां से निकल चुकी है। अभी का ताजिया रिपोर्ट। इधर रोहिणी आचार्य ने कहा है कि पापा को परेशानी हुई तो दिल्ली की कुर्सी हिला देंगे। ऐसा बयान देना किस हद तक सही है दोस्तों, जरूर आप बताइएगा। लालू यादव सिंगापुर से किडनी ट्रांसप्लांट के बाद दिल्ली में मीसा भारती के आवास पर ही रह रहे हैं। एक दिन पहले पटना में पूर्व सीएम rabri devi से उनके आवास पर सीबीआई ने करीब साढ़े चार घंटे तक पूछताछ की। अब इस दौरान अड़तालीस सवाल किए गए थे। लालू परिवार के गिरफ्तारी के शिकंजे में पूरी तरीके से फंस गए हैं। लैंड फॉर जॉब स्कैम में सीबीआई की चार्जशीट पर कोर्ट ने लालू, राबड़ी और मीसा को समन जारी किया था। मीसा भारती दोस्तों लालू प्रसाद यादव की बेटी हैं। सीबीआई ने चार्जशीट में राहुल प्रसाद यादव के अलावा rabri devi और चौदह अन्य को आरोपी बनाया है। पंद्रह मार्च को कोर्ट में इनको पेश होने के आदेश दिए गए हैं। यह भी बड़ी अपडेट है। अब सीबीआई का क्या क्या आरोप है जरा जानिए। लालू के रेल मंत्री दो हज़ार चार से दो हज़ार नौ रहते हुए लैंड फॉर जॉब स्कैम हुआ था। सीबीआई का आरोप है कि सदस्यों के नाम पर जमीन और प्रॉपर्टी ट्रांसफर कराई गई, बदले में रेलवे के अलग अलग जोन मुंबई, जबलपुर, कोलकाता, जयपुर और हाजीपुर में नौकरी दी। लालू परिवार ने यह संपत्ति वैसे लोगों से ली जो पटना के निवासी थे या जिन्होंने अपने परिजनों के उस संपत्ति को बेच इनके परिजनों के नाम पर गिफ्ट किया। बहुत बड़ा झोल हुआ है दोस्तों। सीबीआई के इस अनुसार इस तरह से लालू यादव के परिवार ने बिहार में एक लाख स्क्वायर फीट से ज्यादा जमीन महज 26 लाख रुपए में हासिल कर ली, जबकि उस समय के सर्कल रेट के अनुसार मैं आपको बता दूं कि जमीन की कीमत करीब 4.39 करोड़ रुपए थी।
खास बात यह है दोस्तों कि लैंड ट्रांसफर के ज्यादातर केस में जमीन मालिक को कैश का भुगतान किया गया। कैश के भुगतान में सरकार को वो पैसा नहीं दिखता है। अब इस मामले में सीबीआई ने मई 2022 में लालू और उनके परिवार के सदस्यों पर भ्रष्टाचार का नया केस दर्ज कर दिया था दोस्तों। अब सीबीआई ने पूछा कितने लोगों से जमीन लेकर आपने नौकरी दी है, तो राबड़ी देवी जी बोलती हैं ऐसा कुछ नहीं है। बेटी रोहिणी आचार्य ने ट्वीट कर कहा है, पापा को लगातार तंग किया जा रहा है, अगर उन्हें कुछ हुआ तो किसी को नहीं छोड़ूंगी। यह बयान तो दादागिरी लग रही है। आप किसको धमकी दे रही हैं? उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा है कि मैं तो शुरू से कह रहा हूं कि सीबीआई, ईडी और IT हमारे घर में अपना दफ्तर खोल लें, उसे सुविधा होगी, आने जाने का खर्च भी बचेगा। आप तेजस्वी यादव जी अपने खर्च की चिंता कीजिए ना, आपका ज्यादा खर्च होने वाला है। हालांकि मैं आपको बता दूं, एजेंसी के खर्च की चिंता ना करें, उनको सरकार देती है। एजेंसी का दलाली का पैसा नहीं है। सुशील कुमार मोदी जी ने कहा कि इधर उधर की बातें करने के बजाय तेजस्वी यादव और ललन सिंह जमीन दिलाने वाले ललन चौधरी के बारे में क्यों नहीं बात करते हैं? हाँ? ये ललन चौधरी कौन है और क्यों इनकी जमीन गिफ्ट में ली गई? ये दोस्तों बहुत बड़ा बयान दे दिया है। तो यहां पे बताएं कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि जो विपक्षी नेता भाजपा के आगे नहीं झुक रहे हैं उन्हें सीबीआई से प्रताड़ित किया जा रहा है। यह आरोप लगा दिया है वाड्रा ने। अरविंद केजरीवाल ने कहा विपक्ष की सरकारों को काम नहीं करने दिया जा रहा है, यह भी बड़ा आरोप लगा दिया है। अब इन लोगों को फ्री छूट दे दो, आप भ्रष्टाचारी कीजिए, दलाली कीजिए, तो भाजपा, सीबीआई, ईडी से अच्छा कोई एजेंसी हो ही नहीं सकता है। सुबह जब टीम राबड़ी के घर पहुंची तो उस वक्त बेटे तेज प्रताप और तेजस्वी यादव भी मौजूद थे, लेकिन बाद में वे विधानसभा के लिए निकल गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दोस्तों सीबीआई ने राबड़ी देवी से पूछताछ के लिए नोटिस दिया था। पहले यह पूछताछ सीबीआई दफ्तर में होनी थी, लेकिन बाद में उन्हें राहत देते हुए उनके घर पर करने के लिए तैयार हो गई कि चलिए आपसे घर पे ही पूछताछ हो जाएगी। डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कहा है कि जमीन के बदले नौकरी मामले में सीबीआई आई थी और आई है। जिस दिन से सरकार बनी है उस दिन से यह हो रहा है, यह आरोप लगाया है तेजस्वी यादव ने। हर महीने हो रहा है यह जांच। मैं तो कहता हूं कि सीबीआई आवास पर ही दफ्तर खोल ले, पहले भी इस केस की सीबीआई कई बार जांच करके बंद कर चुकी है। किसने कहा आपको बंद हो गई ये केस? रेलवे ने इसे घोटाला नहीं माना, यह भी तेजस्वी यादव कह रहे हैं। खुद के बचाव के लिए यादव जी कुछ भी बोल रहे हैं। यही बोल केजरीवाल की भी थी, सिसोदिया ने भी ऐसा ही बयान दिया था। बता दूं आपको तेजस्वी यादव जी, अब लगता है तेजस्वी यादव के पूरे परिवार के बारी है। इन दो भाइयों के विचार सुनिए, कुछ अपना विचार दिया है। उन्होंने कहा कि आप लोग पिताजी के भ्रष्टाचारों की रोटी खा रहे हो, बड़े बड़े बंगलों में रह रहे हो, गरीब लोगों के खून पसीने की कमाई पे मौज मस्ती कर रहे हो। वो गरीब और मजबूर लोग जिनसे आप लोगों ने रिश्वतें खाई, आप लोगों को नहीं छोड़ेंगे और सजा दिलवा करके ही दम लेंगे। दोस्तों, दूसरे भाई ने क्या कहा जरा देखिए। दूसरे भाई ने कहा कि आपके पापा और पूरा परिवार कोई संत महात्मा तो है नहीं, है मुजरिम, जमानत पर बाहर है, कारण खराब सेहत। खराब सेहत में राजनीति कर सकते हैं तो चोरी डकैती भ्रष्टाचार के आरोप पे जवाब क्यों नहीं दे सकते हैं? जवाब तो देना ही होगा। चोरी ऊपर से सीना जोरी। दोस्तों, ये बड़ा बयान दिया। भ्रष्टाचार के आग में जल रहा लालू यादव परिवार, बिहार के मासूम जनता का खून चूसने वाले का होगा सफाया। बिहार से करप्शन तो घटाया नहीं और बढ़ा करके रख दिया। पाप और निर्लज्जता का प्रतीक ये पार्टी का खात्मा जल्द होगा। सीबीआई के पास सबूतों के भंडार हाथ लगे हैं। कितने दिन तक अपने पाप का साम्राज्य जिंदा रखिएगा? आज नहीं तो कल अंत होगा ही। सवाल और जवाब दोनों साफ है कि लालू यादव परिवार को कब होगा जेल, ये बड़ा सवाल है, लेकिन जवाब भी बहुत ही सीधा है। जवाब में जेल का दरवाजा खुला है, तैयारी चल रही है। अपनी घटिया राजनीति को गले में बांधकर घूमिए, जनता आपकी पाप की भ्रष्टता को नहीं सहेगी इस बार।